Welcome to Stark Study. इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं क्लास 9th वालों के लिए मैथमेटिक्स जो NCERT का है दोस्तों, वहाँ पे जो चैप्टर नंबर 4 है आप लोगों का, linear equation in two variables, दो चर वाले रैखिक समीकरण का, ठीक है। NCERT math जो चैप्टर वाइज है आप लोगों का, यहाँ पे हम लोग सॉल्यूशन करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण जो अध्याय 4 है आप सभी का, 4.1 हम लोग यहाँ पे हल करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक सभी देखना, एक एक क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ जो भी 4.1 चैप्टर में आप लोगों को क्वेश्चंस दिया गया है, ठीक है। तो सभी छात्र इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, अगर कोई भी क्वेश्चंस आप लोगों से नहीं बना है तो। और वीडियो को सारे लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके से जितने भी आप लोग को चैप्टर है सभी चैप्टर का एक जगह आप लोग को मिल जाएंगे सॉल्यूशन, ठीक है, सभी सब्जेक्ट का। तो सारे यहाँ पे सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक प्रश्न देखते हैं। और भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो आप आज से ही वेबसाइट की मदद से कर सकते हो। ये इसी चैनल का ऑफिशियल वेबसाइट है starkstudy.com, Google पे लिखना या फिर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे चैप्टर नंबर 4 स्टार्ट करते हैं। अध्याय 4 का पहला प्रश्न 4.1 जो है इसका पहला प्रश्न, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न कहा गया है कि एक नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत से दो गुनी है। इस कथन को निरूपित करने के लिए दो चरों वाला एक रैखिक समीकरण लिखिए, ठीक है। संकेत भी आप लोगों के लिए दे दिया गया यहाँ पे कि मान लीजिए कि नोटबुक की कीमत x रुपया और कलम की कीमत y रुपया है। तो इसमें हमको पूछा क्या गया है कि दो चरों वाला एक रैखिक समीकरण हम लोग को बनाना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। क्या कहा गया है देखो, मान लेना है हमको यहाँ पे कि माना कि नोटबुक की कीमत क्या है, देखो नोटबुक की कीमत x रुपया है, ठीक है, x रुपया। उसके बाद बताया गया है कलम की कीमत, तो कलम की कीमत बराबर लिख लेंगे हम लोग, कितना है, y रुपया है, ठीक है। अब हम लोग को प्रश्न से क्या कहा गया है, तो प्रश्न से यहाँ पे लिखेंगे, कहा गया है कि नोटबुक की कीमत एक कलम की कीमत से दोगुनी है। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो नोटबुक का कीमत है, जो x है, वो कितना है, 2 गुने कलम की कीमत, तो 2y यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। नोटबुक का कीमत कलम की कीमत से दुगुना है, तो x बराबर हम लोग क्या लिखेंगे, 2y। तो अब इसको अगर हम लोग हल करेंगे तो ये x बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे 2y। अब 2y को इधर लेकर आएंगे हम लोग, ठीक है, इस साइड लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा x minus 2y बराबर 0। यही आपका क्या हो गया, एक इसका हल हो गया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, समीकरण हो गया कि किस तरह का समीकरण, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण, ठीक है। तो यही आपका यहाँ पे क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। इस प्रश्न में किसी को भी दिक्कत हो तो ज़रूर कमेंट्स करके बताना, ठीक है। काफ़ी सिंपल प्रश्न था ये आप लोगों के पहला चैप्टर का 4.1 का पहला क्वेश्चन। चलिए 4.1 का अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है यहाँ पे निम्नलिखित रैखिक समीकरणों को ax plus by plus c बराबर 0 के रूप में व्यक्त कीजिए और प्रत्येक स्थिति में a, b और c के मान बताइए। देखिए ये जो आप लोगों को इक्वेशन दिया गया यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, ये सभी को ax plus, देखो इस वाले फॉर्म में लिखना है, ax plus by plus c बराबर 0 वाले फॉर्म में लिखना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे पहला प्रश्न जो दिया गया है 2 का पहला में क्या कहा गया है कि 2x plus 3y बराबर 9.35 के ऊपर में एगो पे रेकरिंग है, ठीक है, पावर है। तो हम लोग को सबसे पहले किस पे लाना है, ax plus by plus c बराबर 0 वाले फॉर्म में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको इस साइड लेकर आ जाएंगे तो ये हो जाएगा 2x plus 3y, यहाँ पे प्लस है तो इधर लेकर आएंगे तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा 9.35 के ऊपर रेकरिंग बराबर 0। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको तुलना कर देंगे ax से, इसको by से और इसको c से, ठीक है। तो a के जगह पे यहाँ पे कितना है, 2 है, b के जगह पे कितना है, 3 है, अगर नहीं कुछ है तो इसका मतलब प्लस है, और c के जगह पे कितना है यहाँ पे माइनस 9.35 ऊपर में रेकरिंग। तो ये हो गया a b c का मान बताइए, तो यही हो गया आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। फिर उसी तरीके से आपको दूसरा नंबर प्रश्न बताया गया है, तो दूसरा नंबर भी इसी तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। पहला में किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जैसा कहा गया था ए बी और सी का मान बताने के लिए हम लोगों ने वैसा ही किया है। देखिए सेकेंड नंबर में क्या है, x minus Y बटा में 5 माइनस 10 बराबर 0 है। क्या है, x minus Y बटा में 5 माइनस 10 बराबर 0, ठीक है। हालांकि देखो अगर इसको इस तरीके से भी लिखोगे तो आंसर मिल जाएगा, ठीक है। देखो इसको अगर हम लोग a x plus b y plus c बराबर 0 से अगर तुलना करेंगे तो ए का मान कितना है, यहाँ पे नहीं कुछ है तो 1 है प्लस 1, बी का मान कितना है यहाँ पे देखो y बटा 5 को हम लोग लिख सकते हैं 1 बटा 5 इंटू वाई, तो यही यहाँ पे लिखा गया है, तो इसको हम लिख सकते हैं -1 बटा में 5। क्यों? क्योंकि माइनस लगा हुआ है, तो यहाँ पे बी का मान क्या हो जाएगा -1 बटा में 5, और सी का मान यहाँ से हम लोग को दिया गया है -10, तो यही हो गया आंसर। हालांकि ये आप लोगों को आंसर नहीं दिया होगा, या फिर इस तरीके के दूसरे तरीके से भी हम लोग इसको निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो यही क्या हो गया इसका आप लोगों का आंसर। इसका एक और तरीका है दोस्तों, एलसीएम लेके क्या करेंगे, एलसीएम लेके तो यहाँ पे क्या करेंगे देखो, x minus Y बटा में 5 <clears throat> minus 10 बराबर 0 है, तो इस 5 को हम लोग एलसीएम ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 5x minus Y यहाँ पे माइनस 50 बराबर 0। तो इसको इस साइड करेंगे तो 0 हो जाएगा, तो 5x minus Y minus 50 बराबर 0। तब यहाँ से a का मान 5, b का मान -1 और c का मान -50। ठीक है, जो भी आप लोग को अगर आंसर बुक से मिलाना है तो ये वाला आपको लिखना है। अगर ये वाला भी आंसर सही है 5x minus y minus 50, लेकिन ये दूसरे तरीके से, ठीक है, जब आपको दूसरे विधि से बनाने के लिए बोलेगा और जब आंसर वहाँ पे नहीं मिलाने के लिए होगा तब इस विधि से आप लोगों को बनाना है। तो पहला और दूसरा हम लोगों ने यहाँ पे बनाया। चलिए अब थर्ड नंबर प्रश्न देखते हैं। यहाँ इसी का क्या कहा गया थर्ड नंबर में, देखो कहा गया यहाँ पे -2x plus 3y बराबर 6। तो फिर इसको भी हम लोग करेंगे क्या, इस 6 को पहले इस साइड लेकर आ जाएंगे, तो -2x plus 3y minus 6 बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे 0। अब हम लोग तुलना करेंगे इसको a x plus b y plus c बराबर 0 से, तो ए का मान यहाँ पे क्या आ जाएगा -2, बी का वैल्यू क्या आ जाएगा 3 और सी का वैल्यू क्या आ जाएगा -6। तो यही आपका क्या हो गया यहाँ पे आंसर हो गया। चलिए अब फोर्थ नंबर देख लेते हैं। फोर्थ नंबर में कन्फ्यूजन होगा आप सभी को, है ना कन्फ्यूजन, क्योंकि यहाँ पे सी का वैल्यू है ही नहीं। तो x बराबर क्या है यहाँ पे 3y। अब 3y को इस साइड लेकर आएंगे तो ये हो जाएगा x minus 3y बराबर 0 हो जाएगा। तो जो नहीं है, मतलब अगर c का वैल्यू यहाँ पे नहीं है ना, तो c का वैल्यू हम लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पे a x plus b y plus c बराबर 0 से तुलना करेंगे तो a का वैल्यू आ गया +1, b का वैल्यू आ गया -3, क्योंकि बी वाई लगा हुआ है तो b के जगह पर -3 है और y को हटा देंगे। अगर c का वैल्यू नहीं है तो c का वैल्यू हम लोग क्या रखेंगे 0, क्या रखेंगे 0। ठीक है, यही आपका यहाँ पे आंसर हो गया। क्यों 0 रखेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे अगर c के जगह पे इस इक्वेशन में अगर देखो x minus 3y और प्लस 0 बराबर 0 कर देंगे तो इस पर कोई फर्क पड़ेगा क्या, नहीं पड़ेगा ना। तो हम किसी भी संख्या में 0 जोड़े या फिर 0 घटाए तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, c का मान 0 रख लिया। चलिए अब यहाँ पे फिफ्थ नंबर देखते हैं और भी अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। फिफ्थ नंबर में क्या है, 2x बराबर है -5y के। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया है, इसको इस साइड पहले कर लो तो ये हो जाएगा 2x minus है तो इधर आएगा तो +5y अब बराबर यहाँ पे क्या होगा 0। अब तुलना करेंगे हम लोग a x plus b y plus c बराबर 0 से, तो ए का वैल्यू क्या आ गया 2, बी का वैल्यू क्या आ गया 5 और सी का वैल्यू नहीं है तो 0। बस यही आंसर हो गया आपका।
ठीक है। चलिए 6 नंबर में क्या है आपका, देखो 3x plus 2 बराबर 0, तो ये पहले से ही है 0। इस साइड हम देखो LHS होता है और एक होता है RHS, ठीक है। तो RHS वाला साइड में इस साइड जो है बराबर के साइड में हमेशा हमको क्या लाना है, 0 लाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पहले से ही 0 है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको तुलना करेंगे ax plus by plus c बराबर 0 से। तो यहाँ पे देखो a का मान क्या है 3, b का वैल्यू देखो अब यहाँ पे समझ में आएगा आप लोगों को कि b तो है ही नहीं। तो मैंने आप लोग क्या बताया था, अगर किसी भी इक्वेशन में 0 जोड़ते हैं या फिर 0 घटाते हैं तो उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं होता है। तो by को हम लोग लिख सकते हैं 0 इंटू वाई, क्योंकि 0 इंटू वाई में हम लोग अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका मान 0 ही आएगा, क्योंकि किसी भी संख्या में देखो अगर 0 गुने -2 है तो इसका मतलब क्या आएगा, 0 आएगा। तो कोई भी संख्या हो उसमें अगर 0 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो उसका मान जो है पूरे इक्वेशन का मान 0 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे by है तो b के जगह पर हम लोग क्या रखेंगे, 0। मैंने आपको बताया भी था कि अगर कोई भी संख्या न दिया हो तो उसको 0 लगाना है, ठीक है। अब c देखो, c कितना है यहाँ पे 2 है, तो यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है ना। चलिए 7 नंबर प्रश्न देखते हैं और भी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। 7 नंबर में देखो क्या कहा गया है, y minus 2 बराबर 0। मैंने आपको क्या बताया था, RHS में हमेशा 0 लाना है इस साइड, ठीक है। इस साइड क्या लाना है, 0, तो 0 पहले से ही दिया गया। अब तुलना करेंगे ax plus by plus c बराबर 0 से। अब देखो a का मान यहाँ पे ax नहीं है क्योंकि y है तो by बराबर तुलना करेंगे और c के जगह पे -2 है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं b के जगह पे -2 और c के जगह पे यहाँ पे नहीं, b के जगह पे 1 है, +1, b के जगह पे क्या है +1 नहीं है कुछ तो यहाँ पे 1 लगा हुआ है और c के जगह पे -2 है। मैंने आपको क्या बताया था कि ax में अगर हम लोग a के जगह पे 0 और इंटू एक्स रखेंगे तो इसका वैल्यू 0 आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे a का वैल्यू क्या आ गया आप लोगों को, 0। अगर किसी भी संख्या में 0 जोड़ते हैं, घटाते हैं, गुना करते हैं तो उसमें कोई भी इफेक्ट जो है यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे ax plus by plus c बराबर 0 वाला में अगर हम लोग यहाँ पे देखो तो 0 इंटू एक्स अगर लगा देते हैं plus 0 into x plus y minus 2, ठीक है। इसको यहाँ पे समझो अच्छे तरीके से। देखो क्या क्वेश्चन था, y minus 2 बराबर 0। अगर इसी इक्वेशन में हम लोग 0 into x plus y minus 2 बराबर 0 अगर कर देंगे तो कोई इस इक्वेशन में कुछ मान बदलेगा क्या? इस दोनों में कोई अंतर है? कोई अंतर नहीं इस दोनों में। ये 1 और इसको 2 मान लो तो 1 और 2 समीकरण में कोई भी अंतर नहीं है आप लोगों का, ठीक है। तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, 0 इंटू एक्स लगा दिया है, ठीक है। तो इसलिए a का मान 0 आ गया बी का वैल्यू यहाँ पे 1 आ गया और सी का वैल्यू ऑलरेडी दिया गया था -2, ठीक है। इसको आप लोगों ने समझ लिया। चलिए अब 8 नंबर देखते हैं। देखो 8 नंबर क्या है प्रश्न, 5 बराबर 2x है, 5 बराबर क्या है 2x है। चाहे इसको इस साइड कर लो या फिर 2x को इस साइड कर लो। तो चलिए 5 को इस साइड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका 2x minus 5 बराबर 0। अब देखो मैंने आपको बताया था कि तुलना किससे करना है, तो ax plus by plus c बराबर 0 से, क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया गया है। तो यहाँ पे ए का वैल्यू क्या आ गया 2, बी का वैल्यू बताओ और सी का वैल्यू तो ऑलरेडी है -5। अब मैंने आपको क्या बताया था कि 2x minus 5 बराबर 0 आ गया। अब तो 2x plus 0 into y minus 5 बराबर 0, ये समीकरण 1 और समीकरण 2, कोई अंतर है क्या? कोई अंतर नहीं है, क्योंकि प्लस 0 इंटू वाई में अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो 0 ही आएगा, तो 2x minus 5 ही आएगा, है ना। तो यहाँ पे b का वैल्यू क्या आ गया 0, यही आपका क्या हो गया यहाँ पे आंसर। समझ में आ रहा है ना प्रश्न? ये जितने भी प्रश्न था 4.1 में पहला और दूसरा, वो सारे हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। अगर अब भी कोई दिक्कत है तो ज़रूर कमेंट करके बताना। इसके आगे चैप्टर जो है 4.2 दो चर वाले रैखिक समीकरण का, वो हम लोग अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है, अगले क्लास में। तो चैनल पर बने रहना। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग तैयारी करते रहिए। NCERT का सभी का यहाँ पे सोल्यूशन बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताया जाएगा, ठीक है। बाय बाय सभी को।